हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। जैसे कि आपको पता है कि फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का रिजल्ट आ चुका है एंड कॉन्ग्रेचुलेशन सभी बच्चों को जिनका भी सिलेक्शन हो चुका है। एंड आपको अभी तक शायद कट ऑफ भी पता चल चुका होगा, इनकेस नहीं पता चला तो मैं आपको बता दूं कि एज माय प्रीवियस वीडियो, जैसे मैंने उसमें बताया था कि कट ऑफ 90 के आसपास ही रहेगा, 90 से अबव रहेगा एंड पूरा एनालिसिस करके बताया था। फिर बहुत से बच्चों ने उसमें बहुत सारे नेगेटिव कमेंट्स भी किए थे एंड उनको डाउट्स उनके जो थे उनके क्लियर करने के लिए मैंने एक और वीडियो लाई थी कि मैंने एनालिसिस किस बेस पे लाया है। स्टिल बहुत बच्चों को यकीन नहीं था कि 90 प्लस कट ऑफ जाएगा, ऐसा हो ही नहीं सकता, पॉसिबिलिटी नहीं है। तो अभी आपके सामने रिजल्ट आ चुका है, अगर आप देखो तो टॉप के जो 1500 बच्चे हैं वो ही 90 प्लस हैं। तो इसलिए जो ओपन मेरिट का कट ऑफ है वो 95 है, 95.8। आरबीआई का जो कट ऑफ है वो 92.7 है, ओएससी का 90.6, एएलसी आईबी का 89.13, पीएसपी का 88.35, ईडब्ल्यूएस का 85.93 कट ऑफ गया है और जो एससी है उनका 85.46 और एसटी का 79। तो ये आपके कट ऑफ्स हैं जो कि अभी इस रिजल्ट में गए। और after applying horizontal reservation cut off एक नंबर और बढ़ सकता है। तो इतना हाई कट ऑफ है। मैंने तो 90 प्लस माइनस थ्री कहा था कि प्लस थ्री भी जा सकता है, माइनस थ्री भी, तो 93 तक मेरा एक्सपेक्टेशंस था, बट उससे भी काफ़ी ऊपर कट ऑफ गया है। तो अब जो बच्चे देख रहे थे कि कैसे मैंने एनालिसिस किया एंड कैसे डाटा है, तो उनको शायद जवाब मिल गया होगा कि क्यों मैं कह रहा था, क्योंकि मैंने किसी चैनल्स को कॉपी करके नहीं किया था। बहुत सारे चैनल्स हैं जो फेक डाल देते हैं कि इतना कट ऑफ रहेगा, उतना कट ऑफ रहेगा, कुछ अपने व्यूज़ बढ़ाने के लिए लो लो कट ऑफ बताते हैं, जिससे बाकी बच्चों के मन में क्या उम्मीदें जाग जाती हैं कि यार मेरा नाम भी इस लिस्ट में आ रहा है, इतना कट ऑफ जाएगा तो मैं भी आ जाऊंगा। एंड ऐसी फेक होप्स के साथ उनके साथ क्या होता है, हमारा ह्यूमन नेचर ऐसा है कि हम क्या करेंगे, अगर हमें फेक होप मिल जाएगी तो हम बैठ जाएंगे कि यार हमारा नाम तो आने वाला है इसमें, बच्चा पढ़ ही नहीं पाता दूसरे एग्जाम के लिए, वो उसी में खो जाता है कि मेरा रिजल्ट कब आएगा, मेरा रिजल्ट कब आएगा। एंड इस चीज़ से बहुत लॉस होता है। इसलिए मैं ऐसी चीज़ कभी नहीं करता कि बाकी बच्चों का लॉस हो, टाइम का भी और उनका सारा एनर्जी भी। तो बहुत सारे चैनल ऐसा करते हैं जो कि नहीं करना चाहिए। तो इसलिए मैंने अपनी तरफ से पूरा कैलकुलेटिव डिसीजन दिया था और पूरा एक्सपेक्टेशन दी थी कि इतना कट ऑफ रहेगा। स्टिल कट ऑफ काफ़ी हाई गया। तो मैं अभी भी उन बच्चों को यही कहूँगा जिनका नहीं हुआ है, प्लीज़ डोंट लूज होप। अभी भी बहुत सारी पोस्टें आने वाली हैं एंड आपकी मेहनत कहीं वेस्ट नहीं गई है। मैं आपको इतना बता दूं, अगर आप ए बी सी डी सीख रहे हो ना, अगर आप ए बी सी डी सीख रहे हो तभी आप एप्पल बॉय सीख सकते हो। तो आपको अगर ए बी सी डी सीखने में अगर 10 दिन लगे हैं और अगर आप एप्पल बॉय तब नहीं लिख पा रहे हो, इसका मतलब ये तो ना कि आप कभी लिख नहीं पाओगे, आप लिख पाओगे। तो आपकी मेहनत कहीं वेस्ट नहीं जा रही है, मेहनत आपकी एड ऑन ही हो रही है। अगर आज आप 70% तक पहुंचो तो कल 80% भी पहुंचोगे, कल 80 पहुंचो तो परसों 90% भी पहुंचोगे। उम्मीदें मत खोया करो इतनी जल्दी। एंड अगर आप चाहते हो, अब कुछ तो ऐसे बोलेंगे कि बड़ा भाषण झाड़ रहा है, बड़ा ये कर रहा है। तो मेरा खुद का जूनियर असिस्टेंट का एग्जाम हो चुका है क्लियर, ठीक है, मेरा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो गया है एंड मेरा jkssb में भी काफ़ी अच्छा स्कोर है, रनिंग करके वो भी हो जाएगा। तो मैं ऐसे नहीं कह रहा हूँ, सब एक्सपीरियंस है इसलिए कह रहा हूँ। तो इनकेस अगर आप बच्चों को कुछ मोटिवेशन चाहिए एंड आप चाहते हो कि टिप्स कुछ ऐसे जिनकी वजह से आप अच्छे से पढ़ पाओ, तो आप कमेंट में ज़रूर बताना, ताकि मैं एक वीडियो लाऊं जिसमें अच्छे से बताऊं कि आप कैसे क्या-क्या कर सकते हो, जिसकी वजह से आप पूरा एक प्रॉपर तरीके से अपने आप को प्रिपेयर कर सकते हो एग्जाम्स के लिए। क्योंकि बहुत सारी गलतियां करते हैं बच्चे। सबसे पहली गलती तो ये करते हैं कि वो स्ट्रेस में होते हैं। मैंने दोनों एग्जाम दिया, मैं बिना स्ट्रेस के गया था एग्जाम में। तो बस यही है कि उम्मीदें मत खो, अपनी तैयारी जारी रखो and hope for the best. तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें and like and share this video. Thanks for watching.
अच्छा सुनो, चैनल को सब्सक्राइब करो, उसके बाद घंटी बजा देना ताकि अगली वीडियो आपसे मिस ना हो पाए। Thank you.